नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का स्वागत है Education India में। तो 10 अप्रैल 2022 को देश में भयंकर आंधी तूफान आएगा और भारी बारिश होगी। इसको लेकर भारतीय मौसम विभाग की ओर से ताजा हाई अलर्ट जारी हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में आप सभी को बताएंगे कि कहां-कहां पर भयंकर आंधी तूफान आएगा और कहां-कहां पर भारी बारिश होगी। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा का पूरा देखिए। लेकिन उससे पहले आप सभी से हमारी एक छोटी सी गुजारिश है कि Education India को सब्सक्राइब कर दे व घंटी के निशान पर क्लिक कर दे ताकि आपको आगे भी जो है मौसम की हर खबर सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए अभी इस वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो 10 अप्रैल 2022 को इन राज्यों में होगी भारी बारिश और इसी के साथ ही इन राज्यों में आएगा भयंकर आंधी तूफान। तो वहीं लू की चपेट में देश के कई राज्य रहेंगे। इसको लेकर भारतीय मौसम विभाग की ताजा भविष्यवाणी सामने आ चुकी है। तो मौसम विभाग के मुताबिक केरल, तमिलनाडु, सिक्किम, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, असम और मेघालय में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश होगी और इन्हीं राज्यों में जो है भयंकर आंधी तूफान का दौर देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों बताया जा रहा है कि 30 से लेकर 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलेगी। वहीं पूर्वोत्तर भारत के शेष हिस्सों कर्नाटक, लक्षद्वीप, दक्षिण मध्य महाराष्ट्र और गोवा में हल्की से मध्यम बारिश होगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों लोगों को गर्मी से निजात मिल जाएगी। इसी बीच उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश, दक्षिण छत्तीसगढ़, ओडिशा और उत्तर पूर्व बिहार में भी अलग अलग स्थानों पर जो है हल्की बारिश होगी और यहाँ पर भी दोस्तों रिकॉर्ड तोड़ गर्मी से लोगों को राहत मिल जाएगी। ये यहाँ पर दोस्तों मौसम विभाग की ताजा भविष्यवाणी है। ऐसे में जो गर्मी से हाल बेहाल लोगों का हो रहा था वो यहाँ पर दोस्तों अभी होना कम हो जाएगा और यहाँ पर दोस्तों लोगों को काफी हद तक गर्मी से निजात मिलेगी। वहीं यहाँ पर दोस्तों मौसम विभाग की भविष्यवाणी के अनुसार निचले सौ मंडल स्तरों पर बंगाल की खाड़ी से पूर्वोत्तर राज्यों तक तेज दक्षिणी पश्चिमी हवाओं के प्रभाव से उप हिमालय पश्चिम बंगाल, सिक्किम में गरज के साथ व्यापक वर्षा होने की संभावना है। 10 से लेकर 13 अप्रैल तक जो है अरुणाचल प्रदेश में भारी बारिश होगी। इसी के साथ ही 10 अप्रैल को जो है उप हिमालय पश्चिम बंगाल, सिक्किम में जो है भारी बारिश होगी। वहीं 12 अप्रैल को जो है असम और मेघालय में भारी वर्षा होगी, इसको लेकर आशंका है। वहीं इन राज्यों में जो है लू चलेगी, इसको लेकर आईएमडी की संभावना है। तो मौसम विभाग के मुताबिक जो है पश्चिमी राजस्थान के जोधपुर और बीकानेर संभाग के अधिकांश स्थानों का अधिकतम तापमान 44 से लेकर 45 डिग्री रहने की संभावना है। इसके अलावा पंजाब के कुछ हिस्सों, दक्षिण हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और सौराष्ट्र के साथ ही कच्छ के कुछ हिस्सों में गंभीर लू की स्थिति बनी रहेगी, इसको लेकर आईएमडी की संभावना है।
वहीं हिमाचल प्रदेश, झारखंड, बिहार और गुजरात के उत्तरी भाग और विदर्भ के कुछ हिस्सों में लू की स्थिति संभव है, इसको लेकर भी संभावना है। वहीं राजधानी दिल्ली की बात करें तो आज यहां पूरे दिन हीट वेव चलेगी और दिल्ली में आज न्यूनतम तापमान 21 डिग्री तो यहां पर अधिकतम तापमान 41 डिग्री रहेगा, इसको लेकर संभावना है। और यहाँ पर दोस्तों ये वो राज्य है जहां पर भयंकर गर्मी का प्रकोप होगा, इसको लेकर आईएमडी की संभावना है। यहाँ पर दोस्तों बताया जा रहा है कि गर्मी की वजह से लोगों का हाल तो बेहाल होगा ही, साथ ही साथ नदी नालों का जल स्तर भी कम हो जाएगा। वहीं अब बात करते हैं विस्तार से मौसम की। राजस्थान के मौसम की बात करें जहां पर प्रदेश में गर्मी की स्थिति को देखते हुए मौसम विभाग का कहना है कि आज कुछ जिलों में रेड अलर्ट जारी किया गया है। जयपुर मौसम केंद्र की माने तो 24 घंटे के भीतर अधिकतम तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होगा और 11 अप्रैल से पश्चिमी हवाओं का असर कम हो जाएगा और राज्य के अधिकतर स्थानों पर तापमान में 2 से 3 डिग्री तक गिरावट दर्ज होगी। उधर 10 अप्रैल को जो है अलवर, झुंझुनू, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर और चूरू जिले में गर्मी का रेड अलर्ट रहेगा। प्रदेश में जो है 11 अप्रैल से रेड अलर्ट नहीं रहेगा और 12 अप्रैल से जो है गर्मी का येलो अलर्ट की स्थिति रहेगी। ऐसे में तापमान में गिरावट की संभावना जताई जा रही है। और यहाँ पर दोस्तों आगे बात करते हैं उत्तर प्रदेश के मौसम की, जहां पर मौसम विभाग की माने तो उत्तर प्रदेश के अधिकतर जिलों में तापमान अभी और बढ़ेगा। सुबह में फिलहाल जो है बारिश की कोई संभावना नहीं है और 10 अप्रैल तक तापमान इसी तरह से हर रोज नए रिकॉर्ड बनाता चलेगा। वहीं बताया जा रहा है कि सहारनपुर, बागपत, गाजियाबाद, बुलंदशहर, अलीगढ़, आगरा, बिजनौर सहित कई जिलों के लिए हीट वेव का आज अलर्ट है। वहीं बिहार से सटे कुछ जिलों में जो है तापमान में कमी हो सकती है क्योंकि बिहार के कुछ जिलों में बारिश को लेकर आसार है। वहीं अब बात करते हैं मध्य प्रदेश के मौसम की, जहां पर पूरे प्रदेश में गर्मी का थर्ड डिग्री टॉर्चर जारी है और मौसम विभाग का कहना है कि अगले दो दिन तक जो है गर्मी से राहत मिलने वाली नहीं है। सूरज के तीखे तेवर से पूरा प्रदेश अभी तपेगा और मौसम विभाग ने अगले दो दिनों के लिए सागर, ग्वालियर, रीवा, सतना, छिंदवाड़ा, उमरिया, भोपाल, राजगढ़, नर्मदापुरम, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, रतलाम और अन्य जिलों में लू का येलो अलर्ट जारी करके लोगों को सावधान रहने की हिदायत दे दी है। यानी कि यहाँ पर दोस्तों अगले दो दिनों तक गर्मी का असर किसी प्रकार से बेअसर नहीं होगा, इसको लेकर आईएमडी की चेतावनी है। आगे बात करते हैं बिहार के मौसम की, जहां पर मौसम विभाग की ओर से जारी चेतावनी में कहा गया है कि दक्षिण बिहार में गर्म पछुआ हवाएं चल रही है और राज्य के दक्षिणी हिस्सों में नम पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी हवाएं चल रही है और यहां पर दोस्तों इसके नतीजन जो है मौसम शुष्क और गर्म बना रहेगा। बक्सर, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, शेखपुरा, जमुई और बांका में अगले दो दिनों में जो है लू चलेगी, इसको लेकर दोस्तों संभावना है। इस सब प्रकार जो है लोगों को आवश्यक सावधानी बरतने और अनावश्यक रूप से बाहर जाने से बचने की सलाह आईएमडी की ओर से दी जा चुकी है। और मंगलवार तक जो है लू का अलर्ट है। यहाँ पर दोस्तों ये मौसम विभाग की भविष्यवाणी के अनुरूप बात बताई जा रही है।
वहीं बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों बिहार के उन जिलों की जहाँ पर दोस्तों बारिश को लेकर आसार है। तो मौसम विज्ञान केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार 13 और 14 अप्रैल को पटना में गर्मी से राहत मिलेगी और इन दो दिनों में जो है पटना में आंधी पानी के आसार है। दिन में जो है धूल भरी आंधी चलेगी और साथ ही गरज तड़क के साथ बारिश होती रहेगी। इसको लेकर आईएमडी की ओर से संभावना जाहिर हो चुकी है। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बिहार के लोगों को थोड़ी सी सूरज की तपिश से राहत मिलेगी। वहीं आगे बात करते हैं छत्तीसगढ़ के मौसम की, जहां पर दोस्तों छत्तीसगढ़ में एक बार फिर मौसम बदल चुका है और इस बार जो है दक्षिण से आ रही ठंडी हवाओं ने यह बदलाव किया है। इसकी वजह से बस्तर, दुर्गा और रायपुर संभाग के कुछ जिलों में बरसात भी हुई है। वहीं मौसम विज्ञानियों का कहना है कि रविवार को राजधानी रायपुर और आस पास के इलाकों में बरसात की संभावना बनी हुई है। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों छत्तीसगढ़ के लोगों को अभी गर्मी से राहत मिलती रहेगी। हालांकि यहाँ पर दोस्तों छत्तीसगढ़ में सोमवार से गर्मी का प्रकोप फिर से शुरू हो जाएगा। इसको लेकर भी Mausam Vibhag ने बात कही है। वहीं बात करते हैं हरियाणा के मौसम की, तो Mausam Vibhag की माने तो अगले तीन दिनों में जो है अधिकतम तापमान में कोई बड़ा बदलाव नहीं होने वाला है। मौसम शुष्क रहेगा और 13 अप्रैल के बाद ही राज्य में अधिकतम तापमान में 2 से 3 डिग्री की गिरावट संभव है। वहीं उत्तरी हरियाणा के जो है पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र में 13 अप्रैल तक लू का येलो अलर्ट जारी हो चुका है आईएमडी की ओर से। इसी के साथ ही हिसार, सिरसा, फतेहाबाद, जींद, रोहतक, सोनीपत, पानीपत, भिवानी, चरखी दादरी और दक्षिणी और पूर्वी जिलों में महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, झज्जर, गुरुग्राम, नूंह, पलवल, फरीदाबाद में 10 अप्रैल को ऑरेंज अलर्ट जारी हुआ है भयंकर गर्मी को लेकर। वहीं इसके बाद दोस्तों इन जिलों में 13 अप्रैल तक गर्मी का येलो अलर्ट रहेगा। इसको लेकर आईएमडी ने बात कही है। तो यहाँ पर दोस्तों इस प्रकार से अभी हमने आप सभी को जो है पूरी Mausam Ki Jankari प्रदान की है, जहां पर दोस्तों देश भर के कई इलाके रहेंगे जो कि गर्मी का सितम झेलेंगे। हालांकि इससे बीच कुछ इलाके ऐसे भी देखने को मिलेंगे जहां पर अच्छी बारिश होगी और यहां पर दोस्तों उन इलाकों में बारिश की वजह से गर्मी से लोगों का हाल बेहाल होना थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों अभी हमने आप सभी को पूरी Mausam Ki Jankari बता दी है। तो यदि आपको मौसम की पूरी जानकारी अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दे और साथ ही साथ इस वीडियो को जो है अपने सभी भाइयों बहनों मित्रों के पास शेयर कर दे। तो आप सभी का वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।